दिल्ले रोहिने सेक्टर बेस रोयल मार्केट में हर्जी जन कल्या आइंप्रस पंजगेट के द्वारा एक मुफ तकेंसर हेल्थ टेकप केम्प का युजेंट के सही होग से किया क्या क्या केंप में सेखड़ की टादाद में आकर शेतर के लोगों ने केम्प का लाग उठाया डॉक्टर नवचीप ने बताया कि केम्प लगाने का मुख्य उदेश है जहां लोगों को कैंसर के लिए जाक्रू करना है जैसे कि अकसर देखा जाता है कि लोगों में एक फोबिया है वह अपने सौनस्ते को लेकर बिल्कुल भी जाक्रू कर नहीं है युदि किसी परकार क कोई हैल्थ को लेकर प्रशाणी होती है तो कोशिश यहीं रहती है कि क्या दोक्टर के पास जाए और वहां केमेस्ट से कोई दवाई ले ले लेते हैं क्योंकि लोगों के बन में एक फोबिया है कि कहीं पर ऐसा ना हो कि आपके दोक्तर को लंबी चोड़ि बिमारी ना पता करते हैं ताकि लोगों को जाकरूप किया जा सकें ताकि वह केम्पों में आए अपना है चेक अप कराए यदि उन परकार के कैम्पों में आनी चाहिए और इन कैम ऑफ लावधाना चाहिए तो यहिसकर कैम्प काफी कम टादी लगाए जाते हैं हमारी कोशिश होति हैं कि हर महां जो लोग नहीं लगा सकते आपको बता रहे हैं महंगे ट्रेस्टर जो लोग नहीं करवा सकते उन लोगों के लिए यह यहां पर कैम लगा जाते हैं कि दोक्टर डीपिकल निकाहा के सरकार के साथ साथ समाच से भी संस्थाउ भी आगया ने चाहिए इनको लेकर इस पतार की स्लम एरियंस में लगाने चाहिए जो देखेंगे यहां पर यहां पर जो है काफी सारा पूछते हैं कि यह लगे हुए इनका क्या यूज है किसकी चीज के लिए हम रखाएंगे न मस्कार रास अनुस्कार मेरा नाम सरीता यह मेमोग्राफी मैं मेमोग्राफी टेकनिसियन हूं यह मेमोग्राफी मसीन है तो इसमें ग्या होता है 40 प्लस को डॉक्टर एक्जामिन करते हैं जब गानिक्रोजिस्ट वो भेजते हैं हमारे पास कि किसी को लंप है सिस्ट रहे कुछ भी आ तो उसके बाद ब्रेस्ट कैंसर के लिए हम मेमोग्राफी करते हैं ठीक है तो जो डॉक्षा बताते हैं तभी हम करते हैं 40 प्लस कोई भी किसी को भी तो अभी तक जासी यह कैम्प लगा है इसके बीट में अब तो अभी नहीं आया है मेमोग्राफी हुए है पर इसकोई लंप वाले नहीं आए है आए तो अभी तक मदरे किसी पैशन को कुछ आसा सरी प्राइब डेक्टिए नहीं नहीं स यह जो आप एक्सरे करते हैं आप किस प्रिकार के जो पेशेंट है अब अफसर आप देखते हैं किस प्रिकार के जो पेशेंट है आपको सब पता चलता है किस प्रिकार के पेशेंट जाना है बेसिकली देखो यहां तो एक्सरे का एक्सरे करते हैं दो चाती का एक्सरे सबक तो आप अभी तक कितने पेशंट आ चुके हैं? अभी तक कितने पेशंट आ चुके हैं? तो जैसे कि आप यह फ्रीलचार को लगाते हैं, तो अक्सल कितने पेशंट्स आपके बास आजा चुके? 100, 120, 100, 180, 180, प्रश्ण दाजाते हैं तो सब्सक्राइं कि यह पर दाक्टर पर पाइंगे प्तानी कितना बिल बन जाएगा इसके लिए क्या कहें लोग कैसे दूर भी और ने से लोगों को बताते हैं कि हां जी एसी बात नहीं है अपने आप तो फिर वह है कि इंटरेट से नूड़ो और दवाई ले लो गया काम अंधिरे में रहना अंधिरे वारा परग्राम देख रहे हैं हमारा कैमरा मैं आपको दिखा रहा है ये हांजी कल्यान कि त्रस्थि वालेंटियं के टिम ऐंस क्यों सब्सक्राइं आप घा это करने हैं यह हजी क्लियानट ट्रस्ट की टीब है एक कसे इंड लोग किस परकार के काम करते हैं इसके में धेश्या क्या हर्य सबस्क्राइब प्लस हम अंडर प्रिविलिज़ लोगों की हल्प करना चाहते हैं। हमारा एड्यूकेशन और हेल्ट से रिलेटेड है सारा। जैसे हमने पहले भी काफी केंप लगा रहे हैं। यह केंप आज लगाया है। यह जो आपकी ट्रस्त है। यह कहां से बेस्ट है और यह कब से काम करते हैं। यह डेली बेस्ट है। नेता जी सुभाष वालेस में हमारा ओफिस है। तो तीन साल हो गया है हम इस पे अपकांप कर रहे हैं। तो आप किस-किस प्रगार के बीज़े केंप लगा चुके हैं। तो हम एक ब्लाइंड सेंटर में भी जाते हैं। और एक स्पेशल चिल्डन स्कूल है वहां पे भी जाके हमने केंप लगाए। जैसे कि आप एक बहुत ही ने काम कर रहे हैं। इसके बीच में क्या होते हैं कि जैसे हम लोगों के बीच में सो भी आ है। अगर सर्द्द्द होते हैं काम इससे द्वाही लें। जब कि यह जानने कोशिशने करते हैं सर्द्द्द हैं क्यों भी पी की वजा चैट्रेश दिखा लिए लाज़ीज गाली। अपनी मेद्दी चाम् तक से खेल जाते हैं। लेकि हम भी पसंदी करते हैं। लेकिन जैसे कि आपकी एक ट्रस्ट ये एक फ्री हाल चेकप केमप लगा रही है तो इससे जो है लोगों के बीज में से क्या यह जो डार आई यह निकले रहा एक्शली अभी तक तो जहां भी हमने कैंप लगाया हमें बहुत अच्छा लोगों में होता है लेकिन जरूर जाना चाहिए ज़रूर जाना चाहिए जिससे वो अवेर हो अभी तो बीमारी का पता चलेगा ना अगर मैं कहूं मैं दवाई ले लो और मेरी बीमारी बर्टी रहेगी मैं बपर पास नहीं जाओ तो डॉक्तर के पास जरूर जाना चाहिए चैक-प कराना चाहिए मतलब यह गिफ्ट अपने आपको देना चाहिए आपर six months में हमें medical check-up कराना ही चाहिए जैसे ही के हमारे बर्दे गिफ्ट हो गया बर्दे की जगह हम के काटे के बज़ा हम ड़क्तर के पास चलेगा रहा हम चैक-प करा ले हमारे लिए वो बेनिफित होगा जैसे यह आप सो बड़े युवा है और आप लोग बड़े अच आप जो हमारी युवा पीड़े उसको क्या संदेज देना चाहेंगे इसी के लिए संसाब ने का कि mobile यूज करते हैं हम मोबाइल के थू भी हम आपा Facebook, Instagram, LinkedIn हम उससे पूरा connected रहते हैं ताकि आप आज के यूद को connect कर सके हैं और हम सरफ हेल्ट के साथ सच एजुकेशन भी रह जैसे अगर हमारा युवा जो जब आगे आएगा तभी जैसे आप किसी भी फिल्ड की बात करें तभी हम जाते हैं तभी आगे बढ़ेंगे लिकुल बढ़ने पाएंगे तो जैसे कि आप मैंने बाक्सा से भी जैसे को समस्या आती है कि लोग दॉक्तर के पास जाना पसंद जाते हैं तो जैसे बहुत बढ़ी ब्युमारी है ऐसे लोग दॉक्तर तक नहीं आते हैं उनके लिए का सथेशा है सबसे पहले तो सिर्फ Google पे ना पड़ें आज कल हम गोगल पे सर्च कर लेते हैं वह Google पे ना पड़ें सबसे में पॉइंट जैसे मेरी कलीड ने का कि आप अपने बर्ट पर अपने पपोर सकते हैं हम छुटियों पे जाते हैं बाद खाना खाने पे जाते हैं तो क्यों ना पूरी बॉर्डी के चेक अप कराय साथ में और जरह से भी कोई दिखा तो आप डोक्टों से पूछें दोस्तों से ना पूछें मुगल पे ना सर्च करें के इस सबसे बेस टैप में आपको शुरुआत से और रेगुलर एक्सराइज करें अना अच्छा करें नाम विकास जका है विकास तकरी यह जो हर्जी जनकल्यान ट्रस्ट है इसका नाम और ने कैसे हर्जी कर जनकल्यान ट्रस्ट है और इसका मुझ्छा उदेश्य का है और यह कब से काम करें है हम पंजाब में वेसिकली हमारा जो गुरुस्थान है जिलाव श्यारपुर में नंदा चोगराम है करना काल में जब प्रभ लोगों में तरही ताही थी तो उसवें हम परिणा मिली और हमारे जो गुरू दर्वार है वहां पर जो स्टेंट अप का लिंग गद्य नेशीं थे उन्होंने हमें यादेश किया कि आप समाज के लिए कुछ खाम ऐसा करिए कि जो जोगदान समाज के लिए हमेशा के लिए रहे तो हमारे गुरू जो घर है उसका दैश पर जो रुट कि दिल्ली में हमारे लिए का इकसान है मुगरी नगरे पास और मंदे डगा करें सामचा है वहां पर उनकी जो पंजाब में उसकी ब्रांच है वह भी बाहन पर भी धार्मी को और समाजी का रहे होते हैं तो यह उसी की बेसीकरिए समझेए एक शाका है कि और इसका रिस्टेशन किरा के नेता जी सुवाज फेलेस में हमने एक अफिस को ला हुआ है समय समय पर हम एक आम लोगों के उस्तान के लिए जो समाजी को और दार्मी को शिक्ष्क्रितार एक हाम करते हैं सर जैसे कि अबी आपने आपने एक कैप लगाया है यहां हम देख रहे हमें एक शराफ आई क्लीनी के थ्रुवाई केम्प स्कार्ट किया इसके दर हमें 200 200 के करीम लोगों ने प्री उसका ही चक अप हुआ और 16 लोगों ने शराफ आई क्लीनी के साथ हमारा जो का CSR के अंदर उनका प्रविजन है 16 लोगों के प्रावलों में उनके सब्जरी फ्र सब्सक्राइब निए और नहीं जो वांद की है और अभी हमें पिछे हम्ummोर मंदि दगहां में लट ड कैम स्टर가 देंटल के लगाए गे अईसे लूगों साथ हमें लोगों को समाज के साथ कि तरने अपनक करके तो यह पराइस में हैं जो हमारी और अपने है सब्सक्राइस करते है। वो अमना रहा है वो एन रहा घटा है तुर कैसे वेर्नशार रहा है? No, I think over a period of time a lot of awareness has been created, the volunteers are coming to their own and trying to help the society in one or the other way. And we have seen in the past, over the last 3 years, a large number of volunteers have opted to get associated with our Harjitankhalle on the Church, which was set up around 3 years before, तो पर अब देख रहेंगे कि निग्स केम नहीं कर जो अब आपर रहेंगे कि नहीं के सब्सक्राइब कर दिखनेगे लिग्वाइब करने और ब्सक्राइब करने करेंगे चाहिए। लगेगा और कब लगेगा इस चंप के लिए we have noticed that the cancer has been growing rapidly in the country and we have both Indian Cancer Society and they have agreed to cooperate with us and this camp is in association with the Harji Jankal Dayan Trust and the Indian Cancer Society. We have also taken the support from Dr. Lamit Damija who runs this center. He has volunteered to offer this space and we have made all the required arrangements. We are thankful for volunteering to utilize this space. Sir, if you have a patient like this, you can contact your Harji Jankal Dayan Trust. How will you do this? We have given our number. We have already contacted our website. Our contact number is our email ID and we have available on social media. Our contact number is 98106-91244. If you have any time, we will help you with our contact information. We will do our contact information. P.E.L. Checkup Camp पजली के बहुत ज़्यादा दुरूरत है। जोगों के वीज़ उने वीया है। ज़र मदद्धाइब आप्तर के बाद जाओं कितरे टास्टिक देंगें। ज़सकी वजय से टैंपिस्ट के बाद जाड़ा जादा पसंते करते हैं। से जान लें वहां काई तो बड़े सफ्टे में भी उत्यादा से लिए लगार के लिए उने वख में लगाए ताकि ये बीमारी लोगों को डिटेक्ट ही तब होती है। कि ना फेले बीमारी इसकी रोकताम के लिए ही जाब है इसको हम Cancer का Camp नहीं काएंगे, इसको हम Cancer के बचाव का Camp काएंगे. ये एक तरह से Cancer Awareness Camp ताकि अगर किसी को भी कोई पॉलम लगती है, कुछ है, अगर हमें कोई भी भी उसमें भी मारी के कोई लक्षन दिखाई दे रहे हैं, तो अर्ली डाइगनल्स होके, वो पेशन सही हो सके, अदर्वाइस पेशन जब होस्ता है, तो वो इस पर लेटर स्टे कि अवेरनेस कैम है, कि अब हम लोग के OPD में हम लोगों ने अवेर किया पेशन को, तब हम लोग इतना जो ये कैम कर पा रहे हैं, अब आज सेगडों के तुलाद के लोग यह आप आया है, इसका लाप ले रहे हैं, अच्छी लोग तो बहुत सारे कैम का रहे हैं, तो काफी दिन से एफट्स कर रहे थी, इस कैम को और्गनाईज करने के लिए, कि हम लोग यह अवेर कर सके कि लोग डरे नहीं, जो हम कैंसर का नाम सुनके डर जाते हैं, उन लोग के डर को पहले हमने खतम किया, कि यह बचाव के लिए है, कि ऐसा नहीं है, कि आपको आपको करने के लिए, डाक्त साब नहीं है, कि लोगों को अवेर किया, बताया, जो कि एक मतलए कि हम ते हैं तो एक बहुत ही पुन का काम एक सोजाइटी के बीच में है, जैसे कि डाक्टर को कहा जाता है, कि डाक्टर का दूसरा नाम जो भगवान है, को ही काम अज डाक्टर काम ने किया, यहां पर क्या देख रहे हैं कि इतने लोगों के आप बिलाया, और फ्री हल चेक अप लगाया है यहां पर फ्री चेक अप हो रहा है, अगर किसी प्रकार की भी कोई बिमारी होगी, तो उसको बड़ी असानी से भी डिड़क्ट करके उसका इलाज किया जासे है है, यहां काफिल नो से चला रहे हैं, ठीक है, और हमारी एक संस्था भी है, सेवा सवेरा फांडेशन, जो की इस से केर ट्लिनिक से असोसियेटेट है, ठीक है, तो सर हम टाइम टू टाइम वैसे भी इस कैंसर कैंप के अलावा भी बाकी भी चीजे हम लोगों की हेल्थ अव करगे हैं क्या, सर फर्दर फीचर में जैसा भी होगा हम लोग इन्फों करेंगे, अदर्वाइस वीकली-वीकली हमारा कैम्प कुछ बेसिस पे शोट उस पे बेसिस पे चलता ही रहता है, मत स्वाव का समधाद वो शिक्षा से, आज हम बात करेंगे, आज हम बात करेंगे, प्रिवलेज़ लोगों को जो शिक्षा देते हैं, इनसे पूछें किस प्रगाईड लोग आता है, हाँ भी सरु, हम जो अदर प्रिवलेज़ चिल्ग्रन होते हैं, बच्छे जिनको एड़ुकेशन में है, time to time हम क्लासे लेते हैं, जैसे मैं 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 स्टीच करते हूँ, एक जैसे कि हम देखते हैं कि हमारे देश है, अभी भी, एजुकेशन के मामने है बहुत पीछे है, यह तो बिक्ति सच बात है, और यही सबसे जदा हमारे को इसी की वो रहती है कि प्रगार की प्रगार की पर समस्या है, जब तक कि हम एजुकेटर नहीं होंगे, जब तक हमने अच्छों को पढ़ाएंगे ही नि उनको कुछ आप पर बढ़ा बढ़ेंगे, जो आपका यह जो मोटी है, बहुत बढ़ी है, आप बच्चों को लेकर चल रहे हैं, इसे बच्चे जो की शिक्षा नहीं ले सकते, आप उनको शिक्षा दे रहे हैं, जो क्या कहेंगे? सब पहले बाद पहले बाद एक काम हो तो मापाप अगर बच्छों स्कूल भेजेंगे तो ही आगे देश बढ़ेगा अगर मापाप ही कहेंगे आप बच्छों को नहीं पढ़ाना है और वो खुदी कहेंगे कि उन पर ऊज़गारी पर काम करने वो सब करनो तो ऐसे हमारा जैसे कि अभी देशा गया कि दिल्ली के बीज में जैसे पर नाली है इसके पुझे है कादि सधार किये गये हैं लेकिन अगर पूरे अपने राश्टे लेबल की बात करें तो अभी भी हमारे यहां तो ऐसे जगाए जहां पर स्कूल नहीं है और है तो नाम मातर है अगर स्क अगर बढ़ा बढ़ा है तो इनके जैसे बढ़ा नी बढ़ सके और लोगों की सेवा कर सकते हैं इसले हम चाहते हैं ऐसा एक ट्रस्ट हुला है इसे पचासो लोग फोले और लोगों को सिक्षा दे अनिसा प्रेंशन केंप और सब्लड केंप लगा हैं ताकि हम भी आगे लोग चाहते हैं कि हम आएं और ऐसे कैंप लगें और ताकि हमारी भी सेवा हो लोग भी हम भी होता है वन वे कभी नहीं होता है